Hello friend, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मेरे मित्र, इनकम टैक्स फाइलिंग का सीजन जोरदार तरीके से चल रहा है। आप ये सर्विसेज हमारे द्वारा भी ले सकते हो। वीडियो के अंत में आपको कॉन्टैक्ट नंबर दिख जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप करके जानकारी प्राप्त कर सकते हो। अब बात करते हैं म्यूचुअल फंड इन्वेस्टर्स के लिए आज क्या कुछ है। देखिए, अगर आपको शेयर मार्केट के अंदर रिस्क बहुत कम लेना है तो आपको इस केस में आपको इस केस में म्यूचुअल फंड की तरफ रुख करना चाहिए। म्यूचुअल फंड में भी सबसे ज़्यादा लोग भरोसा करते हैं। एसबीआई हो गया, H D F C, A M C हो गया, एक्सिस हो गया, पराग पारिख हो गया, मेरा एसेट हो गया, ठीक है। इन सब कुछ ये असेट मैनेजमेंट कंपनी है जहाँ पर इन्वेस्टर बहुत तगड़ा भरोसा करता है। पर सबसे ज़्यादा जो ट्रस्ट नाम से ही झलकता है उसका नाम है एसबीआई। इसी ट्रस्ट से को बना बरकरार रखते हुए एसबीआई का एक कॉन्ट्रा फंड है, बहुत ही ज़बरदस्त इन्वेस्टर्स को रिटर्न बना के दे रहा है। तो इसी सिचुएशन में मैं आज आपके सामने SBI Contra fund के डायरेक्ट प्लान ग्रोथ की बात करने वाला हूँ। सबसे पहले इसके नेट असेट वैल्यू की बात करेंगे, चार सौ सोलह रुपये का है। कई सारे इन्वेस्टर्स को बड़ा लग सकता है क्योंकि बहुत सारे इन्वेस्टर एनएफओ के अंदर पैसा डालने में पसंद करते हैं, जहां पर एनएवी दस रुपये का होता है। पर एनएवी का जनरली म्यूचुअल फंड की दुनिया में कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, पर रिटर्न के लिहाज से इसको ठीक ठहरा सकते हैं आप। एक साल में बात करेंगे अड़तालीस परसेंट का सी ए जी आर, मैक्सिमम अठारह परसेंट का सी ए जी आर, पाँच साल में तीस परसेंट का सी ए जी आर और तीन साल में तीस परसेंट का सी ए जी आर इन्होंने बना के दिया है। सी ए जी आर क्या होता है? Compound annual growth rate. Growth rate जब आपका पैसा फिक्स डिपॉजिट के अंदर होता है, जब आपका पैसा you know कि सेविंग बैंक अकाउंट में पड़ा होता है या पोस्ट ऑफिस में पड़ा होता है, वहाँ पर आपको जो रिटर्न होता है वो सिंपल इंटरेस्ट की तरह मिलता है। पर म्यूचुअल फंड की बहुत अच्छी खूबसूरती ये है कि यहाँ पर आपका पैसा कंपाउंड होता है, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज की तरह मिलता है। ये अठारह परसेंट का रिटर्न है, तो सौ रुपये अठारह रुपये जोड़ दो, टोटल एक सौ अट्ठारह। अगले साल जो आपको मिलेगा एक सौ अठारह पे अठारह परसेंट मिलेगा। क्या रिटर्न की गारंटी होती है? बस यही रिस्क हो, स्टार्ट हो जाता है आपका कि रिटर्न की गारंटी म्यूचुअल फंड के अंदर नहीं होती। पर अगर आपने म्यूचुअल फंड को दस पंद्रह साल दे दिए हैं तब आपको कुछ ना कुछ बेहतरीन रिटर्न बना के दे जाता है। कुछ ना कुछ से मेरा मतलब है बहुत कुछ। देखिए, इसके साथ साथ फ्लक्चुएशन म्यूचुअल फंड की दुनिया में बहुत ज़्यादा रहती है, तो आपको ये बेयर करना आना चाहिए। वैल्यू ओरिएंटेड कैटेगरी में इसको टॉप पर रखा गया है। दिनेश बालाचंद्रन साहब आपके पैसे को मैनेज करके चल रहे हैं। तीन तीन महीने में इस म्यूचुअल फंड ने धमाकेदार परफॉर्मेंस दिया और दस परसेंट का एब्सोल्यूट रिटर्न, छः महीने में उन्नीस परसेंट का, एक साल में अड़तालीस परसेंट का रिटर्न, तीन साल में देखिए एक सौ इक्कीस परसेंट का रिटर्न उन्होंने बना के दिया, पाँच साल में दो सौ अस्सी परसेंट का रिटर्न, दस साल में चार सौ इक्यासी परसेंट का रिटर्न इनको इनको बना के दिया है। सेबी की तरफ से सख्त गाइडलाइंस है कि जो भी म्यूचुअल फंड का रिव्यू करे या शेयर मार्केट का, तो एक बार रिस्क कंप्लाइंसेस के बारे में ज़रूर आपको जानना चाहिए, क्योंकि म्यूचुअल फंड की दुनिया में आपको रिस्क बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। और रिस्क से शायद डरना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए पैसा लगा रखा है तो शॉर्ट टर्म में आपके जो भी रिस्क या फ्लक्चुएशंस मार्केट के अंदर आती है या गिरावट देखने को मिलती है, ये सारी लॉन्ग टर्म के अंदर मिटिगेट हो जाती है। SBI Contra fund की बात करेंगे, चौंतीस हज़ार तीन सौ छाछठ करोड़ का इसका असेट साइज है।
वहीं इसका एक्सपेंस रेशियो केवल पॉइंट फाइव नाइन परसेंट का है, two point four six percent का कैश होल्ड करके चल रहे हैं। BSE five hundred total T R I को ये बेंचमार्क की तरह फॉलो कर रहे हैं। एक साल के अंदर निकलने की कोशिश करोगे तो अलग से एग्जिट लोड भी आएगा। इस फंड की खास बात यह है कि इन्होंने प्रॉपर सेक्टर का एलोकेशन करके पैसे को डाला हुआ है। फाइनेंशियल के अंदर इन्होंने सबसे ज़्यादा टारगेट किया है financial, energy, health care, metals and mining, automobile, technology, services, material, इसके साथ साथ consumer staples, capital goods cash hold करके चल रहे हैं। इंश्योरेंस, कंस्ट्रक्शन, केमिकल, कम्युनिकेशन और टेक्सटाइल जैसी कुछ दिग्गज कंपनियां आपके पोर्टफोलियो का पार्ट रहती हैं। निफ्टी बैंक के अंदर इन्होंने पैसा डाल रखा है। इसके बाद रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के कुछ बॉन्ड्स वगैरह भी हैं। H D F C bank, State Bank of India, GAIL, ये सारे शेयर हैं जहां इन्वेस्टर्स का पैसा पड़ा हुआ है। Reliance Industries, Kotak Mahindra bank, Nifty fifty, O N G C, Whirlpool of India, I C I C I bank, Torrent Power, Axis bank, Tata Steel, Cognizant Technology, Biocon, Petronet L N G, Petronet L N G, Mahindra and Mahindra, Cipla, Tech Mahindra, I C I C I Prudential Life Insurance, I T C, A C C, F S N E Commerce Ventures या Nykaa, Cummins India, Power Grid, Hindalco Industry, C E S C, Life Insurance Corporation आप एल आई सी बोल सकते हैं, Nalco, Aster D M, Tata Motors, Federal Bank, G R Infra Project, Equitas Small Finance, Delhivery, Indian Oil Corporation या आई ओ एल आप इसे बोल सकते हैं। Followed by EPAM Systems, Dabur India, N H P C, N M D C, H D F C M C, Bharti Hexacom, Maruti Suzuki, Embassy Office Park, R E I T, Bank of India, Info Edge, Ashok Leyland और कोरोमंडल इंटरनेशनल जैसी कुछ दिग्गज कंपनियां इस म्यूचुअल फंड का पार्ट बनी हुई हैं। J M Financial direct plan growth, ठीक है, H S B C value fund, Quant का active fund, Templeton India value fund. एक बार अगर आपकी इच्छा है कि एस बी आई कॉन्ट्रा की तरफ देखते हैं तो उससे पहले आप इन म्यूचुअल फंड्स का रिव्यू जरूर चेक कर लेना। कहाँ से चेक करेंगे? मल्टीबैगर म्यूचुअल फंड्स के नाम से एक प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, धीरे धीरे स्क्रॉल करते चले जाओ, आपको हर म्यूचुअल फंड का इनडेप्थ एनालिसिस मिल जाएगा। एस बी आई की मैं बात करता था कि बहुत जल्दी वो दिन आने वाला है जब इसका असेट अंडर मैनेजमेंट दस लाख करोड़ को पार कर जाएगा। और फाइनली देखिए S B I A M C ने दस लाख करोड़ का ए यू एम पार कर लिया है। एक सौ पचपन स्कीम को मैनेज करके चल रहे हैं। भारत देश के अंदर सबसे बड़े ए यू एम वाली कंपनी एस बी आई ही है करंट में। और सबसे इंपॉर्टेंस है कि एस बी आई का भरोसा इन्होंने साल दर साल इन्वेस्टर्स के अंदर बना के रखा हुआ है। मेरे मित्र चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि शेयर मार्केट के अंदर या म्यूचुअल फंड को बेचने या खरीदने से अगर आपको प्रॉफिट या गेन या लॉस हुआ है तो इस केस में आपको I T R के अंदर जरूर रिफ्लेक्ट करवाना चाहिए। आपकी प्रॉपर्टी से कोई गेन हुआ हो उसका भी आपको कैपिटल गेन रिकॉर्ड करना चाहिए। सैलरी इनकम हो इनका भी आपका I T R जाता ही होगा। तो इनकम टैक्स फाइलिंग की सर्विसेज आप हमारे द्वारा भी ले सकते हो। सिर्फ करना यह है कि व्हाट्सएप नंबर पर कॉल करके अधिक जानकारी और हमारे प्लान्स के बारे में आप जानकारी ले सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद।